Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग reasoning के कुछ क्वेश्चंस को करेंगे। तो reasoning का ये क्लास नंबर फर्स्ट है। तो यहाँ पर देखिए, पहला क्वेश्चन जो है number series से है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि दिए गए विकल्प में से वह संख्या चुनिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सके। ये सीरीज है, दिख रहा है आपको सीरीज। अभी यहाँ पर देखना है, ठीक है, मैं किस टाइप से हम लोग नंबर्स को देखेंगे ये भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी। तो यहाँ देखिए पहला नंबर जो है ये दो सौ सैंतीस है, उसके बाद एक सौ छियानबे है। तो नंबर्स जो है ना यहाँ पर सामने सामने लग रहे हैं, ठीक है। तो टू थ्री सेवन से अगर हम वन नाइन सिक्स को माइनस करेंगे तो ये कितना होगा, इधर वन होगा और यहाँ पर फोर होगा, यानी कि ये टू थर्टी सेवन से हम वन नाइन्टी सिक्स जाएंगे तो माइनस फोर्टी वन क्या हुआ है। नेक्स्ट सीरीज़ को देखते हैं, यही चीज़ अप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो वन नाइन सिक्स में हम वन फाइव फाइव को माइनस करेंगे तो यहाँ भी क्या हो रहा है, माइनस फोर्टी वन का गैप है और आगे भी जो है ये माइनस फोर्टी वन का गैप होगा। तो यहाँ पर देखिए वन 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 फोर में अगर हम फोर्टी वन को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ यहाँ पर थ्री होगा और इधर सेवेंटी थ्री होगा, ठीक है। यहाँ पर जो सीरीज बनने वाला है ये यहाँ से माइनस फोर्टी वन, फिर यहाँ से माइनस फोर्टी वन, फिर यहाँ से माइनस फोर्टी वन होगा, ठीक है, ये माइनस होगा। तो वन वन फोर में फोर्टी वन माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर सेवेंटी थ्री यहाँ आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह इस तरह से हम लोग क्वेश्चन को करेंगे। जब भी आपको आसपास नंबर्स दिखे तो आप क्या करेंगे, प्लस माइनस ही अप्लाई करेंगे, ठीक है। ये चीज़ हो गया पहला। नेक्स्ट देखते हैं, सेकंड नंबर क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं और इसी टाइप के क्वेश्चन में कंफ्यूजन क्रिएट होता है। तो देखिए पाँच है, है ना, पाँच से फिर अठारह गया है, तो यहाँ पर नंबर्स क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं। अठारह से सत्तर है, फिर यहाँ पर अचानक इंक्रीज हो गया। तो जब भी ऐसे अचानक नंबर इंक्रीज हो जाता है तब हमें क्या करना होगा, कौन सा मेथड को अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पर देखिए जब भी नंबर्स इंक्रीज हो तो मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करके ऐड माइनस ऐसे हम करेंगे। क्वेश्चन को करेंगे, प्रैक्टिस जितना करेंगे उतना आप जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो है पाँच से अठारह तक हम कैसे पहुँचेंगे, गुना करके ही पहुँचेंगे। तो फाइव इंटू फोर कितना होगा, ट्वेंटी होगा, और ट्वेंटी में अगर हम टू माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, एटीन होगा। तो यहाँ पर यहाँ पर एटीन है, ठीक है। वैसे ही आगे हम लोग चेक करते हैं सीरीज़ को। एटीन है, एटीन को हम मल्टीप्लाई करेंगे कितना से, फोर से, तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू होगा, सेवेंटी टू में अगर टू माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी होगा। तो ये सीरीज़ चल रहा है, वैसे ही यहाँ पर हमें भी, हमें करना है सेवेंटी को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस टू करेंगे। उसके बाद यहाँ पर टू सेवेंटी एट जो है, टू सेवेंटी एट को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस टू करेंगे। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, देखिए आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी होगा, जो कि है वन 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 ज़ीरो, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा।